तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last Day Rules Survival। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग खेलने नहीं वाले हैं, आज मैं आप सभी को कुछ जानकारी देने वाला हूं, क्योंकि कुछ भाई लोग काफ़ी टाइम से, काफ़ी भाई लोग वैसे तो काफ़ी टाइम से कमेंट कर रहे थे कि भाई इस गेम के ऊपर पूरा एक अच्छा खासा बड़ा वीडियो बनाओ और उसमें पूरी जानकारी दो इस गेम की, ग्राफिक्स से जुड़ी हुई, लैग से जुड़ी हुई, और मतलब कौन सा मोबाइल काम में लेना चाहिए, कितनी जीबी रैम होनी चाहिए। तो ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में दूंगा। साथ ही साथ कुछ प्लेयर ये भी पूछ रहे थे कि भाई एक पावरफुल स्टार्टिंग सर्वर में कैसे की जा सकती है। कुछ न्यू प्लेयर ये पूछ रहे थे कि भाई सर्वर कैसे चेंज होता है, ग्राफिक्स के बारे में बताओ, कौन सी ग्राफिक्स पे खेलना चाहिए ताकि गेम अच्छा चले। तो वो पूरी जानकारी आज इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो इसलिए आज का वीडियो जो न्यू प्लेयर है उनके लिए भी खास है और जो ओल्ड प्लेयर है उनके लिए भी खास है, ठीक है। और दोस्तों आज की वीडियो में मैंने पूरी तरह से मतलब पूरी जानकारी देने की कोशिश की है। अब उसके बाद में भी कोई कमी रह जाए वीडियो में तो यार माफ़ कर देना, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं इस गेम में ग्राफिक्स की, बाकी सब चीज़ तो आप अपने हिसाब से सेट कर ही लोगे। तो सबसे पहले हम आते हैं डिस्प्ले पर। तो डिस्प्ले पे मैं बता दूं आप सभी को कि यहाँ पे चार तरह की ग्राफिक्स हमें मिलती है। जो पाँचवीं है वो है कस्टम, ठीक है। तो कस्टम से तो कोई मतलब नहीं है, कस्टम तो इसलिए होते है कि आप अपने हिसाब से उसे सेट कर सकते हो, लेकिन गेम के हिसाब से सिर्फ चार ही ग्राफिक्स है। एक है अल्ट्रा लो, दूसरी है गुड, तीसरी है बैलेंस और चौथी है एचडी। अब दोस्तों आप लोग पूछते हो ना कमेंट करके कि मैं कौन सी ग्राफिक्स पे खेलता हूँ, तो मैं बता दूं आप सभी को, मैं शुरू से गुड क्वालिटी पे खेलता हूँ। जब मैं टू जी बी रैम phone में खेलता था तब भी गुड क्वालिटी पे खेलता था, और आज मेरे पास में छः जी बी रैम फ़ोन है तब भी मैं गुड क्वालिटी पे खेलता हूँ, ठीक है। मैंने कभी मतलब ज़्यादा वो नहीं किया है। अगर अल्ट्रा लो करूँगा तो फिर उसके बाद ग्राफिक्स कुछ ज़्यादा ही धुंधली हो जाएगी। अब दोस्तों मैं बता देता हूँ जो ये चार ग्राफिक्स है इनकी मतलब इनका फ़र्क क्या पड़ता है इनको बदलने से, ठीक है। मैं बता देता हूँ आप सभी को, सभी ग्राफिक्स अलग-अलग होती है। अगर आप एचडी में सेट करोगे ग्राफिक्स को, ठीक है, एचडी से स्टार्ट करते हैं, तो आपको रात का जब सीन होता है ना गेम में, तब भी आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि दिन ही हो रहा है। मतलब रात को भी आपको सब कुछ साफ-साफ दिखाई देगा और मतलब रोशनी होती रहेगी पूरे मैप में और आपको आसपास का बिल्कुल क्लियर दिखाई देता रहेगा। साथ ही साथ जो मतलब पेड़ होते हैं, ट्री होते हैं, उनकी जो छाया होती है वो छाया आपको साफ-साफ दिखाई देगी। आप खुद भी खड़े रहोगे आपकी भी छाया दिखाई देगी, बंदों की भी छाया दिखाई देगी, घरों की भी छाया दिखाई देगी, ठीक है। उसके साथ साथ घास हिलती हुई दिखाई देगी। एच डी क्वालिटी में ये होता है। अब बैलेंस जो क्वालिटी है उसमें भी सब कुछ ऐसा का ऐसा सेम रहता है, घास भी हिलती है, छाया भी दिखाई देती है, सब कुछ वैसे कि वैसे होता है। बस एक चीज़ का फ़र्क रहता है कि रात का जब सीन आएगा ना, तो रात का सीन में मतलब आपको थोड़ा मतलब रात दिखाई देगी, एचडी के जैसे पूरा ऐसा नहीं लगेगा, साफ साफ दिख रहा है, थोड़ी सी रात दिखाई देगी। और फिर उसके बाद आती है गुड क्वालिटी। गुड क्वालिटी में ना ही तो घास हिलेगा ना ही कोई छाया दिखाई देगी, और रात के टाइम पे आपको बिल्कुल रात ही दिखाई देगी। आपको अपने मोबाइल की जो ब्राइटनेस है उसको भी बढ़ानी पड़ जाएगी, क्योंकि मैं भी बढ़ा के खेलता हूँ, ठीक है। तो ये क्वालिटी सबसे सही रहती है, इसमें मतलब ना ज़्यादा लो होता है और ना ज़्यादा हाई रहता है, गेम भी एकदम मतलब ठीक चलता है। अब अल्ट्रा लो कर लोगे ना तो फिर उसके बाद बंदे भी दिखेंगे नहीं, शो नहीं करेंगे, मतलब यार आस पास रहेंगे तो भी।
अब दोस्तों गेम ने ये मैसेज का ऑप्शन इसलिए दिया है, यहीं पे आपको बेच मिलती है अगर आप किसी सर्वर में बेच लेते हो तो, और या फिर मतलब आपने पंद्रह लेवल किया रैंक सर्वर में तो दस हज़ार कॉइन्स भी आपको यहीं पे मिलेंगे, यहीं से आप क्लेम कर सकते हो, इसलिए मैसेज का ऑप्शन दिया हुआ है गेम ने। ओके, अब बात करते हैं स्किन डाउनलोड की। तो मैं यही कहूँगा यहाँ पे आके आपको कि ये स्किन डाउनलोड मत करना, नहीं तो फिर उसके बाद अगर आपका गेम लेग नहीं करता ना तो फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा लेग करने लग जाएगा अगर इनको आपने डाउनलोड किया तो, क्योंकि इनसे तीन ही काम होते हैं। पहला, बंदों के जो मतलब कैरेक्टर लगे हुए होते हैं वो दिखाई देते हैं, अगर ये स्किन डाउनलोड नहीं करोगे तो बंदे गंजे गंजे दिखाई देंगे। साथ ही साथ बिल्डिंग की अगर स्किन है तो बिल्डिंग की स्किन दिखाई देगी, साथ ही साथ वेपन की स्किन दिखाई देती है, बस इतना ही फ़ायदा है। तो इसलिए मैं यही कहूँगा इनको डाउनलोड करना ही मत, ऐसे भी खेल रहे हो वैसे भी खेलोगे सर, स्किन देखने से क्या मतलब है, ठीक है। नहीं तो फिर क्या है, गेम थोड़ा रेंडर हो सकता है और लेग भी कर सकता है। अगर कम जीबी रैम है आपके फ़ोन में तो पक्का फिर उसके बाद लेग होगा। अब उसके बाद कुछ भाई लोग पूछ रहे थे कि भाई आईडी ओपन करके कैसे देखें खुद की, कहाँ पे दिखता है कि कितने घंटे खेल चुके हैं। तो मैं एक बार अपनी आईडी ओपन करके दिखा देता हूँ आप सभी को, ठीक है। तो वैसे भी काफ़ी भाई लोग बोलते रहते हैं कि अपनी आईडी बता दो, तो यहाँ पे आईडी भी दिख जाएगी आप सभी को, और यहाँ से आप अपनी आईडी का टोटल गेमिंग टाइम देख सकते हो कि मतलब कितने टाइम आप लोग खेल चुके हो, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ दिखाई देता है, जैसे कि पर्सनल में जाओगे तो आपका गेमिंग टाइम दिखाई देगा, और साथ ही साथ आपने गेम में क्या क्या बाय कर रखा है वो सब कुछ आपको यहाँ पे ब्लू प्रिंट पे दिखाई देगा। जैसे कि मेरे पास में एटेक्स ओपन है तो ये भी दिखाई दे रहा है, ये स्कूटर ओपन है तो दिखाई दे रहा है, ग्लाइडर ओपन है तो ये दिखाई दे रहा है। अगर आपके पास हेलीकॉप्टर है तो वो भी यहीं पर दिखाई देगा, और अगर कुछ भी नहीं है आपके पास में तो एक ये मोटरसाइकिल तो दिखाई देगी, क्योंकि ये तो फ्री में मिलती है, मतलब दस हज़ार कॉइन्स लगाने पड़ते हैं इसके लिए, उसके बाद ये आपको मिल जाएगी। यहाँ पे वो बंदे आते हैं जो कि मतलब आपके चहेते होते हैं, ये मान लो आपकी मतलब जो आपके खास होते हैं इस गेम में, उनको आप यहाँ पे ले सकते हो अगर चाहो तो। रिक्वेस्ट भेजनी पड़ती है इसमें भी, शायद मैंने ज़्यादा चेक नहीं किया इसको, लेकिन ये होता है इसीलिए ही है, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे कुछ दोस्त ऐड, ज़्यादा तो ऐड कर नहीं सकते हैं, लेकिन कुछ दोस्तों ने मुझे भेजा था तो मैंने मतलब उनको ले रखा है यहाँ पे, आज तक भी ये है मेरे दोस्त इसमें, ठीक है। अब दोस्तों मैं आप सभी को बता देता हूँ टैलेंट का, ठीक है ना, क्योंकि टैलेंट काफ़ी ज़रूरी होता है इस गेम में, लेकिन टैलेंट तभी काम करता है जब गेम लैग नहीं होगा, नहीं तो गेम लैग हुआ ना तो फिर उसके बाद टैलेंट का कोई मतलब नहीं है, सब कुछ ख़त्म है भाई। तो यहाँ पे पहला जो टैलेंट है वो है बैटल, दूसरा ब्लास्ट, तीसरा है बिल्डिंग और चौथा है एनर्जी, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरह के काफ़ी मतलब वो है टैलेंट, और इनको अपग्रेड करने में आपकी उम्र बीत जाएगी, ये भी मैं कह सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने अभी ज़्यादा वो नहीं किया है अपग्रेड, लेकिन फिर भी मुझे इतना टाइम हो गया, शुरू से मैं खेल रहा हूँ तब से जाके अब तक मैंने इतना ही अपग्रेड किया है। मतलब मैं शुरुआत से ये मान लो कि रैंक सर्वर खेल रहा हूँ, खेला हूँ तो मुझे ज़्यादा कॉइन्स तो मिले ही है हमेशा, फिर भी मेरा इतना सा कि ये अपग्रेड हुआ है। तो वैसे ये है कि टैलेंट को अपग्रेड करने के फ़ायदे काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन टैलेंट पॉइंट काफ़ी मुश्किल से मिलते हैं। मतलब कि एक बार आप एक बॉक्स खरीदोगे पाँच हज़ार कॉइन्स में, तो उसमें आपको थोड़े ही टैलेंट पॉइंट मिलते हैं। तो दोस्तों टैलेंट अपग्रेड करने का एक फ़ायदा ये भी रहता है कि मतलब एक तो आपके अटैक्स स्कोप ओपन हो जाएगा, इसकी रेसिपी मिल जाएगी, साथ ही साथ इजी पोशन मिल जाएगा आपको। और इसी के साथ साथ एक ट्री और जो स्टोन होता है उसको कट करने की एक मशीन होती है, उसकी भी रेसिपी मिल जाएगी, उससे आप स्टोन और ट्री स्पीड से कट कर सकते हो। टैलेंट के ये फ़ायदे भी होते हैं। वैसे टैलेंट के और भी काफ़ी फ़ायदे होते हैं, जैसे कि टैलेंट अपग्रेड नहीं रहता तो बंदे पे एम नहीं जाता अपने जल्दी से, लेकिन जैसे टैलेंट अपग्रेड हो जाता है तो बंदे पे तुरंत एम चिपक जाता है, ठीक है। लेकिन मैंने पहले ही बोल दिया, अगर मोबाइल में गेम लेग नहीं होगा तभी ये टैलेंट काम करेंगे, नहीं तो बंदे पे एम जाना दूर की बात है, एम ले जा ही नहीं पाओगे खुद भी। ओके, जैसा कि अभी मेरी हालत हो चुकी है, मैं खुद एम ले जाता हूँ बंदों पर, तब भी वो मतलब कुछ भी नहीं हो पाता मुझसे भी। तो दोस्तों यहाँ तक की तो मैंने जानकारी आप सभी को दे ही दी है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ आप सभी को इस गेम में तीन तरह के मैप है, ठीक है। बाकी सबको छोड़ दो, वो बेकार है, उसको खेलने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। एक तो है पहला ऑपरेशन बेस। ऑपरेशन बेस एक ऐसी जगह है जहाँ पे आप अकेले खेल सकते हो, ना वहाँ पे कोई बंदा आएगा आपको सताने के लिए, और वहाँ पे आप अपनी मर, मन मर्जी से घर भी बना सकते हो, कुछ भी लूट कर सकते हो, रूम कर सकते हो, कोई बंदा बीच में नहीं आएगा, आपका खुद का राज रहेगा वहाँ पर पूरी तरह से। और ये भी है एक बात ऑपरेशन बेस की कि बाद में आप अपने टीममेट को बुला भी सकते हो। तीन बंदे आपके मतलब ऑपरेशन बेस में आ सकते हैं, चौथे तो आप रहोगे, तीन और आ जाएंगे अलग से, लेकिन उसके लिए आपको मतलब कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। आपकी जो वर्क बेंच है उसको अपग्रेड करना पड़ेगा, उसके बाद में आप ज़्यादा बंदों को भी बुला सकते हो। उसके लिए भी अलग से एक वीडियो बना देंगे, अगर आप लोग कहोगे तो बता दूंगा कैसे बुलाते हैं ज़्यादा बंदे, मतलब कैसे आ सकते हैं ऑपरेशन बेस में। अब मैं बताता हूँ कि खेलने के लिए सिर्फ दो ही मैप है, ठीक है, मतलब जिसमें हम लोग सर्वर खेलते हैं। एक है सिविलाइजेशन, यह है ओल्ड वाला मैप, और जो लैंड ऑफ डाउन है ये है न्यू वाला मैप, मतलब ये बाद में आया था। शुरुआत में इस गेम में सिर्फ एक ही मैप था, ये भी मैं बता दूँ आप सभी को, ये सिविलाइजेशन वाला, ठीक है। ये छोटा मैप है और साथ ही साथ खेलने में भी ज़्यादा सही है मेरे हिसाब से, मैं यही कहूँगा, क्योंकि इस मैप में ग्लिच कम है, साथ ही साथ जो लैंड ऑफ डाउन है उसमें ग्लिच काफ़ी ज़्यादा है। अब देखो यहाँ पे मैं सर्वर आपको लगा के बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ भाई लोग ये बोल रहे थे जो न्यू प्लेयर थे कि भाई सर्वर कहाँ से चेंज करते हैं, हमें तो समझ में नहीं आ रहा। तो देखो मैं यहाँ से बता देता हूँ आप सभी को, अगर आपके 200 घंटों से कम है, क्योंकि आप न्यू प्लेयर है तो शायद मुझे लगता है कि 200 घंटों से कम ही होंगे आपके, तो आपको ग्लोबल सर्वर शो करेगा कि आप इसी में खेल लिए, ठीक है। तो आप ग्लोबल में देख लेना, या तो लैंड ऑफ डाउन में चले जाना या फिर सिविलाइजेशन में चले जाना, यहाँ पर सारे सर्वर दिखाई दे रहे हैं साफ साफ। और अगर आपके 200 घंटों से ज़्यादा है तो फिर उसके बाद आपके लिए ग्लोबल बंद हो जाएगा, लॉक आ जाएगा उस पर, और फिर उसके बाद आपको ये और ही सर्वर में जाना पड़ेगा, जैसे कि यूएसए हो गया, सी मिक्स हो गया, या फिर सीपीसी हो गया, मतलब काफ़ी तरह के सर्वर है, उनमें जाना पड़ेगा। मतलब ये कम्युनिटी है एक तरह से, मैं ये बता दूँ, इनमें जाना पड़ेगा फिर आपको। अब उसके बाद आती है बात फ्रेंड बैटल की। फ्रेंड बैटल वो जगह है जहाँ पे मतलब कि समझ लो आपकी फ्रेंड लिस्ट में जितने भी बंदे ऐड है ना, आपके दोस्त है, वो कौन से कौन से सर्वर में खेल रहे हैं, तो वो आपको पता चल सकता है। यहाँ से आप लोग देख सकते हो कि मेरा दोस्त कौन से सर्वर में है। आप भी चाहो तो उस सर्वर में ऐसे देख कर जा सकते हो, ठीक है। मतलब उससे सर्वर में जाने में आसानी हो जाती है। आपका दोस्त बुलाया तो आप पूछोगे कौन सा सर्वर है, ये है वो है, तो आप यहाँ पर देख के जा सकते हो उसके सर्वर में।
अब दोस्तों जो बॉन्टी कंपटीशन और क्रॉस फायर है, ये दो का ऑप्शन और आ रहा है। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये भी तो सर्वर होते हैं, न्यू प्लेयर ये सोच सकते हैं। तो मैं बता दूं आप सभी को, इन दोनों को खेलने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप अगर न्यू प्लेयर है तो इनमें मत जाना, नहीं तो फालतू में परेशान होंगे। आपको ज़रूरत है सबसे ज़्यादा अभी फ़िलहाल सर्वर खेलने की, उसी में आप सब कुछ सीखोगे। नहीं तो क्या है, यहाँ पे ऐसे सर्वर में आप सीख नहीं पाओगे जैसे बॉन्टी कॉम्पिटिशन या फिर क्रॉस फायर, इनमें कुछ सीखने के लिए नहीं रहता है। तो चलो दोस्तों अभी मैं एक सर्वर में जा रहा हूँ, सीधा डायरेक्ट खेलने के लिए नहीं जा रहा हूँ, सिर्फ बताने के लिए जा रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि कुछ भाई लोग यह भी पूछे थे कि भाई एक अच्छी शुरुआत हम कहाँ से कर सकते हैं, मतलब कि घर कहाँ पे बनाए, हमें तो कुछ पता ही नहीं है। तो इसलिए आप बता दो कि घर कहाँ पे बनाए, आपने शुरुआत में कहाँ पे घर बनाया था ये भी बताना। तो देखो यार मैं बताऊँ, अभी एक बार ये मैप ओपन हो जाए उसके बाद में मैं बताऊँगा आप सभी को कि शुरुआत में मैंने पाँच छः सर्वर और भी ज़्यादा ही एक ही जगह खेले थे घर बना के वहाँ पे यार। और मैं आपको भी यही कहूँगा कि वो जगह सही है मेरे हिसाब से, क्योंकि यार दोस्तों वहीं पे घर बना बना के मैंने खेलना सीखा है। उस टाइम मैं नूब था, मुझे कुछ भी नहीं पता था, लेकिन आज काफ़ी कुछ पता है इस गेम में, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल अपना जो मैप है वो ओपन हो चुका है और देखो ये छोटी छोटी कैन आ चुकी है, इनको देख के मुझे बड़ी हंसी आती है। पहले तो भाई ये ड्रम थे, लेकिन अब कैन बन चुकी है। तो चलो पहले तो मैं एक बार यार अपना जो कैरेक्टर है वो तो लगा लूँ यार, नहीं तो मैं ऐसा लग रहा हूँ बिल्कुल गरीब गरीब सा। तो अभी फ़िलहाल मैं बात करता हूँ कि एक अच्छी शुरुआत सर्वर की कहाँ से हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बातें दोस्तों, उससे आप क्या है कि मतलब एक अच्छी शुरुआत, पावरफुल शुरुआत सर्वर में कर सकते हैं और बाकी बंदों को पीछे छोड़ सकते हैं और सर्वर जीत भी सकते हैं। अब दोस्तों जो न्यू प्लेयर है उनके लिए खेलने के लिए सबसे ज़्यादा सही जगह कौन सी रहेगी, ठीक है, और आसान भी कौन सी जगह रहेगी, तो वो मैं बता देता हूँ। यहीं पे मैं भी खेलता था शुरू में, मैंने भी यहीं पे घर बनाया था अपना। जो बैंडिट कैंप है इसके पास में जो गैराज है, यहीं पे आपको घर बनाना है, इसके आसपास कहीं पे भी बना लेना, क्योंकि यहाँ से खेल के आप आराम से मतलब सब कुछ सीख सकते हो, ठीक है। वैसे यहाँ पे बेस रेड होने का खतरा तो ज़्यादा रहेगा क्योंकि मैप के बीच में आ जाएगा आपका घर, कोई भी बंदा रेड कर सकता है, लेकिन अपने बेस को बचाने का वो करना यार, कोशिश करना, ठीक है। क्योंकि मैंने भी बचाया था तब मुझे भी कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं थी, मैं भी वुड स्पाइक्स ये सब कुछ लगाता था आजू बाजू अपने घर के, शॉर्ट गन ट्रैप भी लगाता था, क्योंकि उस टाइम मुझे रूम करना नहीं आता था। तो देखो दोस्तों यहाँ पे जो न्यू प्लेयर है उनके लिए मैं यही कहूँगा कि इस जगह पे यहाँ पे रोड के आसपास में घर बना लेना। इससे क्या है, आप रोड पे जाके स्पेयर भी कर लोगे, क्योंकि नए प्लेयर को क्या है थोड़ा बंदों का डर भी लगता है, क्योंकि नए प्लेयर को मतलब ज़्यादातर अधिकतर गन नहीं मिलती यार, एसएमजी भी बहुत मुश्किल से मिलती है, क्योंकि उनको कुछ जानकारी नहीं रहती। मैं सब जानता हूँ क्योंकि मैं खेल के देखा हूँ पहली बात, और दूसरी बात मैंने और बंदों की बातें मतलब सुनी भी है यार, उन्होंने जो बताया, तो इसलिए मुझे पता है। तो इसलिए ये जगह सही रहेगी। यहाँ पे आप रोड पे सप्लाई चेस्ट कट करोगे, सीधी सी बात है, तो आपको क्या है कि मतलब एसएमजी तो मिल ही जाएगी। साथ ही साथ गैराज पास में है ना, तो आप कुछ भी चाहो ना सामान वो डिस्क कर सकते हो आसानी से, और गैराज में सप्लाई चेस्ट भी आते हैं तो उसमें भी एसएमजी मिल सकती है। तो ऐसे आपके पास में लूट होगी और साथ ही साथ फार्मिंग आप यहाँ पे आसपास में कर लेना। और अगर समझ लो आपके पास में कार्ड आ गया ग्रीन, तो आप पास में ही रिसर्च सेंटर है, वहाँ पे चले जाना, वहाँ पे आप रूम कर सकते हो क्योंकि पास में पड़ रहा है ना। और साथ ही साथ आप चाहो तो बैंडिट कैंप भी पास में ही है बिल्कुल। इतनी सी दूराई जाने में मतलब आपके कोई बंदा तो बीच में नहीं आएगा शायद, और आप धीरे धीरे सीख जाओगे यार, ठीक है। तो ये तो है नए प्लेयर के लिए कि मतलब यहाँ से आप लोग घर बना के खेलना सीख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको ऐसे नहीं बता रहा हूँ कि भाई आप बायो रिसर्च लैब के पास में घर बना लो या फिर एयरपोर्ट के पास में बना लो, क्योंकि मुझे पता है कि जो न्यू प्लेयर होते हैं ना वो मतलब खेलना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उसके बाद जैसे समझ लो बायो के पास में घर बना लोगे, एयरपोर्ट के पास में बना लोगे, तो आपको ज़्यादा जानकारी नहीं रहेगी और उस वजह से क्या है आप बार बार में किल होंगे, कुछ भी आगे तैयारी नहीं कर पाओगे, तो आप लास्ट में थक हार के गेम डिलीट कर दोगे कि यार कोई मदद भी नहीं करता और सोलो में क्या कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने सोलो में बताया हूँ मैं, क्योंकि वहीं पर मैंने भी सोलो में काफ़ी तैयारी की और खेलना वहीं पर सीखा था मैंने, तो वो जगह आप सभी के लिए सही रहेगी जो न्यू प्लेयर है। अब मैं बताता हूँ दोस्तों आप सभी को कि कुछ बंदे ऐसे भी होते हैं जो नए खेलना शुरू करते हैं और वो ये चाहते हैं कि उनका बेस रेड नहीं हो, ठीक है। तो ऐसी तो कोई जगह नहीं बनी है वैसे तो मैप में कि मतलब बेस रेड नहीं हो। हमारा भी बेस रेड होता है, चाहे से हमने कितना भी बड़ा बेस बनाया और चाहे से कितना भी छोटा बेस बनाया, हमेशा रेड हुआ है, कई बार बचा भी है, लेकिन वो किस्मत की बात है। लेकिन दोस्तों कुछ बंदे ऐसे भी होते हैं जो ये चाहते हैं हमेशा कि भाई मतलब हमारे पास में हम लूट वूट ज़्यादा नहीं करते, बस हम ये चाहते हैं कि हमारा जो घर है वो सर्वर के लास्ट तक रहे। तो उसके लिए मैं बता देता हूँ, आप ये वाली जो टापू है बॉम्ब शेल्टर के पीछे, यहाँ पे घर बनाइए, या फिर जो ये जो एयरपोर्ट के पीछे एक टापू है यहाँ पे घर बनाइए, ठीक है। तो किनारे पे आप पीछे की साइड में घर बनाओगे ना यहाँ पे दोनों तरफ ही, तो मुश्किल है आपका बेस रेड होना, क्योंकि ज़्यादातर बंदों की नज़र नहीं पड़ती। दूसरी बात, जब सर्वर वाइप करने वाले आते हैं बंदे लास्ट में, तो वो कार लेकर यहाँ पे पहुँच नहीं पाते, तो इसलिए वो सोचते हैं कि यार अभी उतरेंगे, वहाँ तक जाएंगे, बेस देख कर आएंगे, इससे अच्छा है यहीं से चलते हैं, तो इसलिए ज़्यादा ध्यान नहीं देते टापू पर। और दूसरी बात दोस्तों, फिर मैंने ये बता ही दिया कि मतलब टापू पे आपको बिल्कुल किनारे पे घर बनाना है, ताकि इधर की साइड से अगर कोई देखे बंदा तो आपका घर अधिकतर दिखाई नहीं दे, ऐसे बना लेना, ठीक है। तो उससे रेड नहीं होगी। बस ये दो ही जगह थी जहाँ पे रेड कम होगी। इसके बाद में एक जगह और है, रिसर्च सेंटर के पीछे आप घर बना सकते हो, वहाँ पे यह है कि फिफ्टी फिफ्टी चांस रहता है, कभी रेड हो भी जाती है क्योंकि बंदे कार लेकर घूमते हैं, हेलीकॉप्टर लेकर घूमते हैं, तो घर दिख जाता है यार, ठीक है, तो इसलिए रेड हो जाती है। तो दोस्तों अब बात करते हैं सेल्फ फ्री की। सेल्फ फ्री एक ऐसी चीज़ है जो मतलब नए बंदों की इसकी ज़रूरत ज़्यादातर पड़ती है। वो इसलिए कि मतलब नए बंदे जब गेम को खेलना स्टार्ट करते हैं तो वो ज़्यादातर हमेशा लगातार ऑनलाइन रहते हैं, तो क्या होता है कि मतलब उनकी हेल्थ जाने लग जाती है, जैसे कि बिना पानी के या फिर बिना खाने के। तो उस टाइम आप लोग एक काम कर लिया करो, सेल्फ फ्री कर लिया करो। उससे क्या है कि आपकी पूरी सारी की सारी जितनी भी हेल्थ है ना वो शुरुआत से वापस वैसे की वैसे आ जाएगी, ठीक है। स्लीपिंग बैग आप लगाए रखोगे तो वापस आप स्लीपिंग बैग पे स्पॉन हो ही जाओगे।
अब दोस्तों जो ये सेल्फ फ्री का ऑप्शन मैंने बताया ना, ये जब मैं खेलना शुरू किया था ना नया नया, तब मुझे ये ऑप्शन पता नहीं था और मुझे इसकी काफ़ी ज़रूरत पड़ी थी क्योंकि मेरी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा जाती थी। उस टाइम मैं बहुत ज़्यादा ऑनलाइन रहता था जब मैं सोलो खेलता था, तो बाद में जाके मुझे इसका पता चला, तब मतलब मैं सेल्फ फ्री करने लग गया। और अधिकतर सबसे बड़े से बड़ा बंदा भी सेल्फ फ्री करता है बार बार में जब ज़रूरत पड़ती है, और छोटे से छोटे बंदे को भी करनी चाहिए सेल्फ फ्री, क्योंकि उससे मतलब हेल्थ है ना वो सही हो जाती है, शुरुआत से आ जाती है। अब दोस्तों अभी मैंने आपको डेली एक्टिव का ऑप्शन भी ओपन करके दिखा दिया है। डेली एक्टिव का ऑप्शन आप देखोगे तो उसमें आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, रोज़ मिलता है वो आपको, ठीक है। तो उसमें क्या क्या फ़ायदा होता है मैं बता देता हूँ आप सभी को। जैसे कि उसमें पचास स्पेयर मिलते हैं, साथ ही साथ उसमें पच्चीस स्टील मिलती है, दो सौ सल्फर पाउडर मिलता है और एक सिंपल ऑयल बॉम्ब मिलता है। उसी के साथ साथ लास्ट में सौ एमओ मिलती है एस एम जी की, ठीक है। उसको उजी में भी डाल सकते हैं, सेम ही एमओ रहती है, तो ये फ़ायदा भी मिलता है। लेकिन ये है कि कुछ मिशन मिलते हैं उनको पूरा करना ही पड़ता है। वैसे तो अगर आप ज़्यादा देर खेलोगे तो वो मिशन वैसे ही पूरे हो जाएंगे। तो यार दोस्तों इतनी जानकारी मैंने दे दी, अब मैं आपको जानकारी देता हूँ लैंड ऑफ डाउन मैप की, ठीक है ना। लैंड ऑफ डाउन मैप में अभी मैं जा रहा हूँ। जैसे कि मैंने बता ही दिया था, सर्वर जब हम लोग लगाते हैं तो एक का नाम आता है लैंड ऑफ डाउन और दूसरे का आता है सिविलाइजेशन। तो सिविलाइजेशन में आप वहाँ से जा सकते हो और लैंड ऑफ डाउन में भी वहीं से आ सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों मैं यही कहूँगा, देखो मतलब जो सिविलाइजेशन वाला ओल्ड मैप है वो छोटा मैप है, ठीक है। तो उसमें खेलने में आपको आसानी रहेगी अगर नया बंदा है तो भी और ओल्ड बंदा है तो भी, क्योंकि मैप छोटा है ना तो हर जगह पास पास में है, जैसे कि एयरपोर्ट पास में है, हार्बर पास में है। और ये लैंड ऑफ डाउन काफ़ी बड़ा मैप है, इसमें बॉम्ब शेल्टर आ गया एक साइड, बायो रिसर्च लैब आ गई एक साइड, ऐसे मतलब हर जगह दूर दूर है। तो इसलिए आप जब चलोगे ना तो आपको मतलब चलने में तो काफ़ी टाइम लग जाएगा हर जगह पहुंचने में, तो आपको कार या बाइक की ही सहायता लेनी पड़ेगी। तो इसीलिए मैं यही कहूँगा कि मतलब लैंड ऑफ डाउन जो मैप है वो मेरे हिसाब से सही नहीं है खेलने के लिए, ठीक है। वैसे फिर भी अगर आप पूछो कि भाई कहाँ पे सही रहेगा घर बनाना, तो रॉकेट बेस के पीछे घर बना लेना, वहाँ पे अधिकतर मतलब फार्मिंग भी ज़्यादा मिल जाती है, आप अपने बेस को ज़्यादा से ज़्यादा अपग्रेड कर सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ सल्फ़र की भी कमी नहीं रहेगी। और फिर उसके बाद रॉकेट बेस भी पास में आ गया, जैसे रूम करना है तो रॉकेट बेस पे कर लेना। और एक और फ़ायदा रहेगा कि मतलब आपका बेस है ना आउटसाइड में आ जाएगा ना, तो रेड भी नहीं होगा। अब दोस्तों मैं एक बात बता दूं, जैसे कि अभी मैंने अपनी जो ग्राफिक्स है उसको मैंने चेंज किया है, तो देखो यहाँ पे इस तरह से घास हिलती है, मतलब उस मैप में भी ऐसे घास हिलेगी जो ओल्ड वाला है, और इसमें भी ऐसे घास हिलती है। बस मैं ग्राफिक्स का फ़र्क बता रहा हूँ आप सभी को। तो अभी मैंने बैलेंस की थी, अब मैं एच डी पे करके दिखाता हूँ आप सभी को। देखो तो अभी जो ट्री है उनकी छाया भी आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। साथ ही साथ मेरी खुद की भी छाया मुझे दिखाई दे रही है और इसी के साथ साथ घास भी हिल रही है। तो बैलेंस क्वालिटी और जो एच डी क्वालिटी है उसमें कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बस बात इतनी सी है कि एच डी में आपको दूर दूर तक का बिल्कुल साफ साफ दिखाई देता है सब कुछ, ठीक है। और जो बैलेंस होता है उस पर थोड़ा मतलब हल्की सी क्वालिटी लो हो जाती है। और ये जो गुड क्वालिटी है इस पे तो काफ़ी फ़र्क हो जाता है। मैं इसी पे खेलता हूँ, इस पे क्या है, एक तो ट्री की छाया नहीं होती, साथ ही साथ घास नहीं हिलता। और अगर अल्ट्रा लो कर लेते हैं तो भैया फिर उसके बाद तो घास भी थोड़ी बहुत गायब हो जाती है। देखो यहाँ पे घास काफ़ी छोटी हो चुकी है और अब ज़मीन ही ज़मीन दिखाई दे रही है। साथ ही साथ गेम काफ़ी बढ़िया चल रहा है। मैं एक बात और बताऊँ, जैसे आप एच डी करोगे ना तो गेम काफ़ी ऐसे चलेगा, मतलब जैसे कि रेंडर हो रहा है। फिर उसके बाद बैलेंस पे करोगे तो थोड़ा सा सही होगा। उसके बाद आप लो क्वालिटी पे सेट करते हो तो गेम काफ़ी अच्छा चलेगा वैसे तो, लेकिन ये है कि आपको फिर बंदे है ना शो नहीं होंगे यार। पास में बंदा आ जाएगा ना उसके बाद में शो होगा, थोड़ी दूर पे बंदा शो नहीं होगा, क्योंकि क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा वो हो जाती है फिर धुंधली। अब दोस्तों लास्ट में मैं ये भी बता देता हूँ कि कौन से मोबाइल में ये गेम अच्छा ठीक से चलेगा। तो देखो आपके मोबाइल में छः जी बी रैम होनी चाहिए कम से कम, और इसी के साथ साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज रहना चाहिए और हाई प्रोसेसर रहना चाहिए। प्रोसेसर का बहुत काम है इस गेम में, क्योंकि अगर छः जी बी रैम रही और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज रहा तो भी आपका गेम लैग कर सकता है। तो इसलिए प्रोसेसर देख के लेना, प्रोसेसर हाई रहेगा तो गेम लैग नहीं करेगा। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आज के ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।